अलिगर के धाना देहली गेट उलाख्य के घुडिया बाग में घर में कारे कर रहा एक मस्दूर दमपत्ती वा बच्ची को नश्रा पदात खला कर घर में रखा ज्वेल रीवा नगदी लेकर फरार हो गया गट्ला के सूचना पर दमपत्ती का बेटा घर पहुचा और पुलिस को श्रकात करते हुए बेहोश माता पिता वह बहन को इलाज के लिए जिला अस्पिताल मलखान स्वेंग अस्पिताल ले गया जहां डॉक्टorar द्वारा प्रात्यूं को चार दिया जाने के बाद बेहोश तमपत्ती वबेटी को इलाज के लिए जवाहल डान नेरो मेडिकल के लिए राफर कर दिया गया फिलहाल बेहोश तमपत्ती के बेटे ने पुलिस कारवाही की मांग की है जानकार देती होए बेहोश दंपत्ती की बेटे ने बताया कि कुछ मिलाकर उनके माता, पिता और बहन को देदिया गया है दो बजे से वो लोग बेहोश पड़े हैं कोई होश नहीं है, उन्हें पिताजी माम बताया पापा है मेरे मम्मी है मेरी बहुत ज्यादा उनको मजदूर होने वो फुरूटी में मिला कुछ दे दिया है अभी दो बहुत कैसे मजदूर घर में कैसे हैं तूट-फूट का काम चला है घर में हाँ अभी बहुत हैं तो कोई होसमें नहीं है तो लूट वागरा भी हुई है कहां के रहने वाले आप में गुडिया वाक्ता डैलीगेट मलगान सिंग में कैसी कंडिशन हैं अभी बहुत हैं तो यहां मिल रहा है लंबर आयते अव मिस्ट्री वाले आयते उनने उसमें फूरूडी में कुछ मिला दिया था जो और पापा को एक ग्लास बरके फूरूडी बलाई थी अव मम्मी को भी दी और मुझे भी दी जबते मैंने भी इसके बात मुझे नसाने हुआ जैसी पापा ने भी उसके बात पापा को भी नशा हूगा है ममी को भी दी नशाओ गया है तो लंगे तो हमी चाही ने कुंदल लेके लिते पैसे क्या पैसे व्गेरा जैस पता नहीं है लगवक चार बजे तीन पेशेंट आये घर के परिजन लेकर के आये थे उनको जैसे कि घर के परिजनों ने बताया कि उनको कोई नशीला पदार्त किसी ने पिलवा दिया था उसमें एक महिला थी एक पुरिश और एक बच्ची थी महिला पुरिश तो काफी नशी में थे असर था दवा का और बच्ची फिर भी रेलिटिबली अच्छे कंडिशन में थी तो उनों का प्रात्मिक उप्चार करके फिर मेडिकल कॉलेज आगे रिफर कर दिया गया जो पुरुष थे उनका नाम थे राजकुमार वार्षनी पचास साल मेल थे और महिला थी उनका नाम कमलेश पैतालिस साल और जो बच्ची थी शिवानी बारह साल की थी जी उनके पर अचर दादा था जी फारुक अंचारी